Welcome back दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं बाबर द्वारा लड़े गए सभी युद्ध, और वो भी एक मज़ेदार ट्रिक के साथ में। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो बिल्कुल लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही मज़ेदार ट्रिकी वीडियो पाने के लिए। सुबह छः बजे करंट अफेयर्स पाने के लिए बिल्कुल चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, बाबर द्वारा लड़े गए सभी युद्ध हम फटाफट ट्रिक से याद करेंगे। उससे पहले बाबर मतलब जो बाबर था थोड़ा उसका इंट्रोडक्शन जान लेते हैं कि बाबर आखिर कौन था, कब इसका जन्म हुआ था, माँ का नाम क्या था, ठीक है, बाप का नाम क्या था। देखिए बाबर का जन्म चौदह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था फरगना घाटी में, ठीक है, चौदह सौ तिरासी ईस्वी में फरगना घाटी में इसका जन्म हुआ था। और बाबर की मृत्यु कब हुई थी? वो हुई थी 26 दिसंबर, ठीक है, 1530 को। ये आगरा में दोस्तों इसकी मृत्यु हुई थी, ठीक है, आगरा भारत में, क्योंकि जब भारत में ही निवास करता था बाबर, ठीक है। आपसे ये पूछा जाए कि बाबर भारत में कब से कब तक रहा, तो 1526 से लेकर 1530 तक, ठीक है, बाबर भारत में रहा था, ठीक है। चलिए मैंने आपको पूरी बताई है बिल्कुल इसके बारे में डिटेल्स। पिता का नाम क्या था? उमर शेख मिर्जा। माता का नाम क्या था? कुतुबुल निगार खां, ठीक है, माता का नाम था इसकी बाबर की कुतुबुल निगार खां और पिता का नाम था उमर शेख मिर्जा, ठीक है। चलिए अब जानते हैं दोस्तों इसके द्वारा लड़े गए युद्धों को और बिल्कुल कौन उसमें विजयी रहा, कौन उसमें हारा, ये सभी जानेंगे हम। देखिए सबसे पहला युद्ध लड़ा था दोस्तों इसने पानीपत का, ठीक है, दूसरा लड़ा था खानवा का, तीसरा लड़ा था चंदेरी का और चौथा लड़ा था इसने घाघरा का युद्ध, ठीक है। चार ही युद्ध इतने लड़े थे। देखिए ट्रिक से कैसे याद रखना है, ये 1526, 1527, 1528, 1529 और 1530 में ये मर ही गया था, ठीक है, 1530 में मर गया था ये 26 दिसंबर को। तो आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस कीजिए, 1526, 27, 28, 29 यानी सभी में इसने लगातार युद्ध किया था बाबर ने। सबसे पहला पानीपत का था, दूसरा खानवा का, तीसरा चंदेरी का और चौथा था घाघरा का युद्ध, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर ट्रिक से आपको याद रखना क्या है। देखिए पानीपत पहले क्या किया, पानीपत यानी पानी पिया, दूसरे में क्या किया इसने, खाना खाया, ठीक है, पानी पिया, खाना खाया। चंदेरी, खाना खाते वक्त क्या हो गई उसे, चंद देरी हो गई, उसे थोड़ी देरी हो गई। अब देरी हो गई तो फिर उसे क्या करना, वो कह रहा भाई देरी करा दी मुझे, तो कहाँ जाना है, मुझे तो घर जाना है यार। तो चारों लड़ाइयाँ आप, आपने देख ली, पानी पिया, खाना खाया, खाना खाते वक्त क्या हो गई, ज़्यादा खा लिया होगा उससे हो गई देरी। अब देरी हो गई तो फिर घर जाने के लिए बोल रहा भाई अब तो देरी होगी, अब मुझे कहाँ जाना भाई, घर जाना भाई मुझे, ठीक है। चलिए अब आपको ट्रिक से कैसे इसे याद रखना है, आप सभी लोग जानते हैं कि बाबर तो इसमें था ही, ठीक है, बाबर को तो आपको रटने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है, बाबर तो था ही पानीपत के पहले युद्ध में, खानवा के युद्ध में, चंदेरी के युद्ध में और घाघरा के युद्ध में, बाबर तो सभी युद्धों में था।
अब आपको ये दूसरा वाला याद रखना है, ये वाला, ये कैसे आप याद रखेंगे, बिल्कुल ट्रिक से आप सभी को याद कराऊंगा। देखिए अब क्या हुआ, जब पानी पी रहे हैं, पानी, बाबर तो था ही, पानी पी रहे हैं। अब पानी पीते वक्त जब कोई पानी पिएगा तो आप कहोगे और लोजी, और लोजी, लोजी, लोजी का मतलब लोदी। तो पहला पानीपत का जो युद्ध हुआ था 1526 ईस्वी में, वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। पानी के लिए कह रहे हैं लोदी और लोदी, यानी और लोजी, ठीक है। तो पानीपत का जो पहला युद्ध था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। इस युद्ध में बाबर की विजय हुई और इब्राहिम लोदी दोस्तों हार गया था, ठीक है, इसकी पराजय हो गई थी। और इसी युद्ध के चलते हिंदुस्तान में मुगल मतलब जो मुगल सल्तनत थी उसकी नींव रखी गई थी, ठीक है। दूसरा था दोस्तों खानवा का युद्ध। अब खानवा का युद्ध बाबर तो इसमें था ही, दूसरा था सांगा। देखिए खाना, खानवा यानी खाना। अब जब आप खाना खा रहे हैं तो आपको क्या चाहिए, फिर साग सब्जी कुछ तो चाहिए ही, ठीक है। खानवा यानी खाना खाते वक्त क्या चाहिए, साग सब्जी चाहिए, यानी राणा सांगा, ठीक है। तो आपको इससे रिलेट करना है, साग सब्जी चाहिए भाई खाना खाते वक्त। तो बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया था खानवा का युद्ध 1527 ईस्वी में। इस युद्ध का परिणाम क्या हुआ था, इस युद्ध में दोस्तों बाबर ने राणा सांगा को पराजय कर दिया था, ठीक है। और दूसरे युद्ध के बाद एक उपयोगी चीज यहाँ पर यह निकल के आती है, इसने गाजी की उपाधि धारण कर ली थी, ठीक है। तो गाजी की उपाधि किसने धारण की थी, बाबर ने। कौन से युद्ध के उपरांत, दूसरे वाले युद्ध के उपरांत, जब इसने राणा सांगा को पराजित कर दिया था, ठीक है। जब खाना खा रहे हैं, खाना खाते वक्त आपको क्या चाहिए, साग सब्जी चाहिए भाई, तो ठीक है, बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था खानवा का युद्ध। तीसरा देखिए 1528 में चंदेरी का जो युद्ध हुआ था, भाई खाना खाया, ठीक है, पानी, पहले पानी पिया, फिर खाना खाया, फिर हो गई चंदेरी। अब देरी हो गई, अब देरी होने पर क्या होगा, देखिए चंदेरी, भाई देरी हो जाएगी तो अब आपको कहाँ जाना है, भाई घर जाना है। तो चंद देरी जब आपको हो जाएगी तो क्या होगा, पूत, बिल्कुल पूत, यानी आपको क्या मिल सकते हैं रास्ते में, भूत भी मिल सकते हैं, ठीक है। पूत यानी भूत, भाई आपको क्या मिल सकते हैं, भूत भी मिल सकते हैं। देरी हुई है, देरी होने पे क्या होगा, रास्ते में आपको भूत मिल सकते हैं, ठीक है। पानी पिया, खाना खाया, देरी हो गई, देरी होने पे क्या मिल सकता, भूत। यानी बाबर और राजपूतों के मध्य हुआ था कौन सा, चंदेरी का युद्ध। इसमें क्या हुआ, बाबर की विजय और राजपूतों की इस पे हार हुई थी। राजपूतों की तरफ से कौन था, मदीनी राय था, ठीक है। मदीनी राय इस युद्ध में पराजित हो गया था बाबर के हाथों। नेक्स्ट देखिए चौथा नंबर, पानी पिया, खाना खाया, देरी हुई, यानी चंद देरी, रास्ते में भूत मिल सकते थे, लेकिन क्या हुआ, घाघरा, ठीक है, बाबर। अब बाबर जो है दोस्तों, बाबर तो इसमें सभी में था ही, अब घाघरा मांग रहे हैं भाई, ठीक है। घाघरा कैसा चाहिए? बिल्कुल भाई अफगानी टाइप का चाहिए, बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल अफगानी टाइप का घाघरा चाहिए भाई, चाइनीज वाइनीज नहीं चाहिए। कैसा चाहिए? अफगानी टाइप का घाघरा चाहिए। कैसा घाघरा चाहिए? अफगानी टाइप का, ठीक है। घर जाना है, घर जाने के लिए क्या चाहिए? घाघरा चाहिए, ठीक है। तो अफगानी टाइप का घाघरा चाहिए। देखिए जो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी का युद्ध था, इसमें क्या हुआ? इसमें बाबर ने बिहार तथा बंगाल की संयुक्त सेना को एक साथ पराजित किया था, ठीक है। यह युद्ध एक ऐसा युद्ध था जिसने, जो बाबर ने लड़ा था, जल और थल दोनों पर लड़ा गया था, ठीक है। और इस युद्ध के डेढ़ साल बाद ही बाबर की मृत्यु हो गई थी बीमारी के चलते, ठीक है। देखिए पानी पिया, खाना खाया, चंद देरी हो गई और देरी हो गई तो फिर उसे घर जाना है, ठीक है, घाघरा लेकर, ठीक है। तो ये सभी ट्रिक दोस्तों आप सभी को समझाई गई हैं। और बाबर की मृत्यु कब हुई थी? बाबर की मृत्यु हुई थी पंद्रह सौ छब्बीस, सॉरी पंद्रह सौ तीस ईस्वी में। कब? छब्बीस दिसंबर को, छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस ईस्वी में आगरा में इसकी मृत्यु हुई थी। देखिए पंद्रह सौ तीस ईस्वी में इसके लिए एक और बड़ी उपलब्धि ये थी कि इसकी जो प्रथम समाधि लगाई गई थी वो पहली समाधि इसे आगरा में दी गई थी, ठीक है। आगरा में आपने सुना होगा कि बाबर का मकबरा कहाँ है? काबुल में है, ठीक है। आगरा में इसे प्रथम समाधि दी गई थी, लेकिन इसे दूसरी बार समाधि दी गई थी। पहले इसे जो आगरा में दफनाया गया था, फिर वहां से इसे उखाड़ लिया गया और फिर कहाँ दफनाया गया? काबुल में इसे दफनाया गया था, ठीक है। तो ये थी बाबर द्वारा लड़े गए युद्धों से बहुत ही उपयोगी वीडियो। ऐसी ही उपयोगी वीडियो पाने के लिए आज ही जुड़ जाइएगा आपके अपने इसी यूट्यूब चैनल से।